तो हेलो दोस्तों आज हम सभी लोग हिंदी साहित जो की एक optional subject है पिसे है उसके पार्ठिकरम और स्लेवस के बारे में हम चर्चा करेंगे और जानेंगे कि कौन-कौन से कभी है जो आपको हिंदी साहित की आपनों चोच करने के बाद पढ़ने पढ़ेंगे कौन-कौन से पुस्तके हैं जो उनका वियों द्वारा लिखी गई है या जो उनके लिखक हैं आप यहां जानेंगे कि आपको क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है हिंदी साहित ऐसा की आप जानते हैं स्कोरिंग भी सह है एज ऑप्सनल इन यूपीसी मैंस आगे बढ़ते हैं दोस्तों तो हम चर्चा करते हैं पहले तो हम आपको बता दें कि जैसा की ऑप्सनल में दो पेपर होंगे प्रसंपत्र एक और दो तो यहां पर दोनों जो प्रसंपत्र हैं उनके मार्क्स मिलाकर 500 या 500 होते हैं बट यहां पर दो प्रसंपत्र हैं जो की दोनों अलग-अलग होंगे एक प्रसंपत्र को लिखने का समय तीन घंटे होगा और एक प्रसंपत्र के जो मार्क्स हैं वो 250 मार्क्स हैं इस तरह के से दो प्रसंपत्र 500 मार्क्स के हैं जो यहां पर आप अभी देखेंगे तो आगे हम बढ़ते हैं अब आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि एज़ा सब्जेक पान सो मार्क्स है बट सब्जेक्ट के अंदर जो ओप्सिनल है उसमें दो पेपर होंगे प्रिसन पत्र एक और दू जो 500 नम्मर में डिबाइड़ है इसी गड़ी में हम दिखते हैं आगे पिसन पत्र एक इसमें घंड का है जिसमें हिंदी भासा और नागरी लिपी का इतिहास दिया होगा जो कि आपको पढ़ना होगा हिंदी भासा और प्रारंबिक ये क्या ब्याक्राण तद्धा अनपरियुक्त सरूप या आप सबी लोग पढ़ेंगे इसके अंतरगत जिन लोगों का सब्जेक्ट हिंदी साहित ऑप्सनल होगा वो लोग इसके बारे में या उन लोगों को इसके बारे में जानगारी होगी जिन लोगों ने सलेवस कभी नहीं देखा है पहली बार देख रहा है तो वो जान लें कि अपवांस अपवट और प्रारंबिक हिंदी का ब्याक्राण अनपरिक्त सरूप में आप लोगों को पढ़ना पड़ेगा इसके अंतरगत और दूसरा पॉइंट जो है मद्दिकाल में ब्रज और अबधी का साहितिक भासा के रूप में विकास हम सब लोग जानते हैं कि ब्रज और अबधी भासा बहुती ज़्यादा महत्पून होती है हिंदी साहित जो लोग पढ़ते हैं उनको पता है तो इसलिए यहाँ भी ब्रज और अबधी के बारे में उनके कभी उनकी रचनाएं के बारे में आप लोग को पढ़ना पढ़ेगा ब्रज और अबधी जो जानकारी में आई वो मद्दकाल में आई तो आप लोग इसलिए यहाँ पे मद्दकाल में लिखा हुआ है अगे बढ़ते हैं सिद एवम नात नात का साहिद खुसरो, संत साहिद, रहीम, आद कभियों और दक्षिनी हिंदी में खड़ी बोलोई का प्राइरमिक सुरूप भी आप लोगों को पढ़ना होगा जैसे आप इसमें अभी सिलेबस में तो बहुत कम दे रखा है बट जब आप आप सुनल लेंगे तो आपको विस्तार से इन चीजों के बारे में पढ़ने को मिलेगा दक्षिनी हिंदी के भी बारे में आपको पढ़ने को मिलेगा हिंदी जो अन्य बोलिया है भासा है ब्रज अबदी इन सब के बारे में पढ़ने को मिलेगा इसी में आपको खड़ी बोली के बारे में भी पढ़ने को मिलेगा इनके कभियों के बारे में पढ़ने को मिलेगा उनकी रचनाएं क्या क्या है वो सब भी पढ़नी पढ़ेंगी चोता पॉइंट यहां पे है 19 सताब्दी में खड़ी बोली और नागरी लिपी का विकास जैसा कि हम सब जानते हैं कि आज के समय में हिंदी को हम जिस लिपी में लिखते हैं उसको नागरी लिपी बोलते हैं और जो हम भासा बोलते हैं उसको हम खड़ी बोली बूलते हैं योगी उनिसमी सतब्दी में परचित हुए हम लोग उससे या उद्भो में आही यह विकास हुआ उसका पांचमा पॉइंट है हिंदी भासा और नागरी लिपी का मान की करण पैरामिटर्स या मान की करण क्या-क्या है उसके हिंदी भासा हो नागरी लिपी के उन सब के बारे में आप लोग परढ़ेंगे चटा पॉइंट है सोतंता अंदूलन के दोरा और राष्ट भासा के रूप में हिंदी का विकास या आप लोग देखेंगे कि जो हमारे सोतंता सैनानी थे उन्होंने किस तरीके से कविताओं के माद्यम से जनसबाओं के माद्यम से हिंदी भासा का प्रियोग किया कि हिंदी भासा जो है आज भी और पहले भी एक बड़े जन्मानस की भासा रही है हमेशा से इसलिए अपने विचारों को और विचारों को लोगों तक पहुंचाने के लिए एक बड़े जन संग्या तक पहुंचाने के लिए हिंदी भासा एक ऐसा माध्यमता जिससे वो अपने विचारों को बहुत जादा से जादा लोगों को तक पहुंचा सकते थे इसलिए यहाँ पर स्वतंत्ता अंदूलन के दोरान राष्ट भासा के रूप में हिंदी का विकास आप सभी लोग देखेंगे सात्मों पांट है भारतिय संग की राज भासा के रूप में हिंदी का विकास आप लोग देखेंगे जोकि हमारे समिधान में उसका प्रावधान दिया गया है अब लोग जब पॉल्टी ये राजनीत साथ पढ़ते होंगे तब उसमें हिंदी भासा का चर्चा की गई है वो उसे सम्वेधानिक दर्चा दिया गया है हम सब लोग जानते हैं कि बाइस भासा हैं हमारे सम्वेधान सम्वेधानिक अधिकार दिया गया है ऐसे ही हिंदी को भी दिया गया है हिंदी भासा का वैज्ञानिक और तक्नीकी विकास देखेंगे आप सभी लोग इसमें कम्प्यूटर में टाइपिंग में भी हम सबी लोग हिंदी भासा के यूज या प्रियोग कर सकते हैं। हिंदी की प्रमुकबूलियां और उनका प्रस्वास समझ भी यहां पर आप सब लोग देखेंगे। बूलि एथो बहुत है कि हुझी ब्राज वहसा कि हन्तरगत बढ़ेंगे हिंदी की प्रमुक बोलि आ और उनका प्रश्पर समंध भी नागरी लि्पी की प्रमुक और उसके सुधार के प्रयास तधा मानक हिंदी का सुरूप भी आप लोगों को पढ़ना पढ़ेगा. मानिक हिंदी क्या होनी चाहिए या क्या होती है? देवनाग्री लिपी या नाग्री लिपी, क्या है यह सब इसमें आप पढ़ेंगे विस्तार से. अब प्रसंट पत्र एक में ही दूसरा खंड है खंड खा जिसमें आप हिंदी साहित का इतिहास पढ़ेंगे अच्छली मैं वो भासा और लिपी से सम्मंद था इसमें अब लिपी और भासा का विकास हो गया उसके बाद उसमें रचनाए होने लगी तो उस रचनाओं में आप हिंदी साहित के इतिहास के बारे में पढ़ना हुआ है जिसमें आप पढ़ेंगे हिंदी साहित की प्राचंगिता और महत तता हिंदी साहित के इतिहास लेखन की परंपरा कहां से कब से क्या start कैसे लिखना कैसे शुरुआत भी लिखने की हिंदी साहित के इतिहास के निमलिके चार कलों की साहित प्रवतियां जो लोग पढ़ते हैं उनको पता होगा कि हिंदी साहित को कई काल खंडों में भी भाजित किया गया है तो उनकाल खंडों के बारे में उनके कभी उनकी रचनाएं उनका समयकाल ये सब आप लोंको पढ़ना पढ़ेगा उसी में आप देखेंगे खंडों के अधिकाल सिद्धनात और रासो साहित प्रमुकवी चंदरपर्दाई खुस्रोहम चंदरपिद्यापति इन सब कभियों के बारे में आपको पढ़ना पढ़ेगा और आधिकाल के बारे में पढ़ना पढ़ेगा कैसे कि मुझ अनाम इसका पादिकाल पड़ा। प्रप्रब के राध सुफी का भिधारा भी है. करशन का भाक्तिदार रामभाक्त प्रबड्रकुल्वर कभी इन सब के बारे में आप यहाँ पढ़ेंगे। इसी कालखन में आगे बढ़ते हैं आप रीत काल के बारे में पढ़ेंगे उसके कभी रीत बदिकाब रीत मुक्तिकाब प्रमुक कभी जैसे इसमें हैं केसब विहारी पदमाकर घनानन जो भक्तिकाल के जो प्रमुक कभी हैं आप सब लोग जानते हैं कभी जाइसी सूरदास ये सम बहुत महत्वपूल कभी हैं, इनकी रचनाएं भी बहुत पूची जाती हैं, ये बहुत ही इंपोर्टेंट हैं, फिर हम पढ़ेंगे इसमें आगे आधनिक काल के बारे में, इसमें नब जागरण जैसा कि हम सब लोग इतियास में भी पढ़ते हैं, गद्ध का विकास पढ़ेंगे भारते अंदु मंडल के जो कभी उनके बारे इनकी रचनाएं पढ़ेंगे प्रमुक लेखक, भारते अंदु का बाल करशन बर प्रताप नाडायम इस जो की आधनिक काल के प्रमुख लेखक के रूप में जाने जाते हैं, इसी कड़ी में आगे बढ़ते उसमें छायाबाद, प्रगतिबाद, प्रियोगबाद, नई कविता, नवगीत, समकालीन कविता, और जनबादी कविता के बारे में आप रूप पढ़ेंगे उसके जो प्रमुक कभी हैं आदनिक कविता के इनके नाम बहुत महमस हैं सब लोग उन्हें सुने होंगे मैतली साण गूब्द, जैसंकर प्रसाद की कामाईनी, सुर्कान, प्रपाठी, निराला, महादेवी बर्मा, रमधारी सिंग इनकार, सच्दानन, पासने अग्ये, गजानन, मादब, मुक्तिबोद, नागार जुन, इन सब कवियों की रचनाएं पढ़ेंगे तो आपनों को बहुत ही इसमें लगाओ होगा पढ़ने के बाद, बहुत ही रुची दायक सब्जेक्ट है, कथा साहित में आप पढ़ेंगे उपन्यास और एर्धारतबाद, हिंदी उपन्यासों का उद्वर बिकास पढ़ेंगे, प्रमुक उपन्यासकार जैसे प्रेम चं हैं, चाहे हम हिंदी साहित को ग्रिजेशन में पढ़ें, चाहें पोस्ट ग्रिजेशन में पढ़ें, चाहें यहाँ पर अप्स्टनों लिए, प्रेम चंद्र हर जगए को पढ़ना पढ़ता है, जेनेन रहें, यस्पाल का दिब्यार, डेंडू, भीस्म, सहानी, इन सब के उपन्यास पढ़ने पढ़ेंगे, हिंदी कहानी के बारे में उसका उद्भब औविकास के बारे में पढ़ना होगा, प्रमु कहानीकार, प्रेम चंद्र की बहुत अच्छे-च्छी कहानी आएं, जैसंकर पसाद, सच्दानन, बास्यान, अग्ये, मोहन राकेस, और का उद्भब औविकास के बारे में पढ़ेंगे, प्रमु कनाटकार पढ़ेंगे, भारतिन, जैसंकर प्रसाद, जगदीश चंद्र, माथूर, रामकुमार बर्मा, और मोहन राकेस, हिंदी रंगमंच का विकास पढ़ेंगे, उस इ में हैं आलोचना, हिंदी आलोचना का उ अभी और लिखों ने, जो बहुत सारे कविद्दाएं या रचनाएं की गई उनको, उनकी आलोचना की उनमें जो कमियां थी, उनको उजाकर करके सामने लाया, हिंदी आलोचना का उद्वव और विकास पढ़ेंगे, से धान्तिक व्यवारिक प्रगतिवादी, मनुबिशलेशनवादी आलोचना और नई समीच्छा, प्रमुक आलोचना में रामचंद्र सुकलें, हजारी प्रशाद्य वेदी, रामगिलास सर्मा और नगेंद्र, प्रसन पत्र दो, इस प्रसन पत्र में निर्धादित मूल बाठे प्रिस्तों को पढ़ना अपेचित होगा, और ऐसे प्रसन पोचे जाएंगे, जिनसे ब्यारती की आलोचना अत्मक चमता की परिज्चा हो सके, ठीक है, इसमें वी दो खंड हैं, का उ खा, इसमें पहले का म पद साहित है, पद में आप कबीर के बारे में पढ़ेंगे, उनकी जो रचनाएं हैं, कबीर, ग्रंता, बली, उसके आरंबिक सौपद, क्योंकि शाम सुंदर दास दारा लिखे गए हैं, उनको पढ़ेंगे, सूर दास के बारे में पढ़ेंगे, उनके जो रचना है, भरमर गीत उसके सारी चीजें दो नहीं पढ़ेंगे पर प्रारंबिक सौपद रामचंद शुक्ल ने लिखिया उसको लिखा है उसके बारे में आप पढ़ेंगे तुलसी दास कि रामचरित मानस सुन्द कान अबतावली उत्रकान ये सबाब पढ़ेंगे जो तुलसी दास ने द्वर लिखिये गई है अब भीहारी के बारे में पढ़ेंगे ब्यारी रतनाकर इसके बीश पारंबिक सौपद जोगी जगनात दास दार लिखिये और कोई भी देखक के द्वरार लिखिये मिल जाए मैं अटली सरंगुप की भारत भारती पढ़ेंगे जैसंकरपसाद की क पढ़ेंगे तो आपको बहुत इसमें अनन्द आएगा रामदारी सिंग दिनकर का कुरू छेत्र जो रचना है उसको आप पढ़ेंगे आग्या की आंगन के पार और असाति भी ना पढ़ेंगे मुक्तिबोद की ब्रह्मराश्यस नागरजुन के बादल को गिरते देखा है अकाल और उसके बाद अरजनगा था जो भी बहुत ही इंट्रेस्टिंग रचनाएं हैं इनके बारे में आप पढ़ेंगे अब पसंपत्र दोक के खंडखा में गदसाहित पर आजाईए उपर हमने पदसाहित देखा गदसाहित में आप असलिव पन्यास देखेंगे वो कहां में आनाटक भी इस कड़ी में आगए बढ़ते हुए हम देखें देखेंगे वारत दुर्दसाजों की नाटक है उसको पढ़ेंगे महम्रा केस का साल का एक दिन रामचंद्र सुक्र चिंता मड़ी सुक्र चिंता मड़ी बागे कभिता क्या है सुरद्धा निमंद बिले बाल करशन बट प्रेम चंद्रों गुलाब राय संपादक भी दिये हैं आजादी परसाद दुबेजी रामला सर्मा अक कुबेरना संपादक रक्टर संद्रिया जिसकी बुकें जो है वो आपको मिल ज आएंगी प्रेम चंद्र का है गोदान प्रेम चंद्र की सर्प्सेष्ट कहानिया संपादक अम्रत राय परसाद जैसंकर परसाद इसकंद गुप्त है यस पाल का दिप्या है वनी सनान परियों का मैला चले मनुगंडारी महा भोज राजिंद्रिया देप एक दुन्या समान अंदर हैं सभी कहानियां